भारत का एक परिपक में लोगतांत्र हो, दुनिया का सबसे बड़ा लोगतांत्र हो, चुनाव अपने आप में लोगतांत्रिक विश्व के लिए बहुत बड़ी एहमियत रखता है, उसके ग्लोबल वैल्यू होती है, उस समय अपनी सोच की मर्यादाओं के कारव, विचारों में पन्पी हुई विकृती के कारव, इतने बड़े जनादेश को, हम ये कह दें, कि आप तो चुनाव जीत गए, लेकिन देश चुनाव हाई गया, मैं समझता हूँ, कि इस से बड़ा भारत के लोकतंत्र का अपमान नहीं हो सकता, इस से बड़ा जनता जनारदन का अपमान नहीं हो सकता, ये एक सामाने बाके नहीं है, एक गंभीर रुप से, देश के लोगों को सोचने के लिए मजबूर करने वाली बात है, और जब ये बात कही जाती है, कि लोकतंत्र हार गया, देश हार गया, तो मैं जुरूर पूछना जाओंगा, क्या वाइनारड में हिंदुस्तान हार गया क्या, क्या राइबरेली में हिंदुस्तान हार गया क्या, क्या बहरामपूर में, तिर्वननपूर में हिंदुस्तान हार गया क्या, और अमेठी में क्या हिंदुस्तान हार गया क्या, ये कौन सा तर्क है, यानि कॉंग्रेज हारी तो देश हार गया, मदलब देश याने कॉंग्रेस याने देश हंकार की एक सिमा होती है हंकार हुनाई पीचे सिमा का कहा सवाल है दिकनि इस विप्रकर का में जरा जानना क्या हुआ 17 राज्य 55 साल तक देश में सरकार चलाने वाला दल 17 राज्यों में एक सीट नहीं जीत पाया क्या हम आर्षानी से कह देंगे देश आर गया मैं समझता हूँ कि इस प्रकार की भाषा बोल करके हमने मतदाताओं के विवेक पर थेश पहुंचाई देश के मतदाताओं को हमने कड़ घरे में खड़ा कर दिया हमारी आलोचना मैं समझ सकता हूँ और लोगतंत्र में उस्विकारिय भी है इतना ही नहीं आलोचना सम्मानित है लेकिन देश के मतदाताओं के इस प्रकार का अपमान बहुत पीड़ा देता है और तब जाकर के हो सकता है मेरी बानी में कोई आकरुश भरे शब्द भी हो लेकिन वो मेरे दल के लिए नहीं है इस देश के परिपक्व लोगतंत्र के लिए है भारत के समिज़ान निर्माताओं के समझाई के लिए और हमारा हम इस तुनाब बे देखे 40-45 डिग्री टेंपरिचर और लोग दिन दिन भर कतार में ख़़ए 80-90 साल के विजूर्ग हाथ में लाठी लेकर के वोट करने के लिए जा रहे थे कई ऐसे चुनाव का जिम्मेवारी समालने वाले अधिकारी दो दिन पहले मा के मृत्व हुई है लेकिन चुनकि चुनाव के अधिकारी के लिए जिम्मेवारी है वो इवियम मशीन का दब्तर उठा करके किसी गाउं में गया है डूटी कर लेकि कितने कितने लोगों के तपस्याप उके बाद चुनाव होता है और हम ऐसे ही देश के मद्दाताओं का अप्मान करते हैं हम उच से आगे बढ़ गए पता नहीं हमारे मन को क्या हो गया हमने ये भी कह दिया है देश के किसानों का अप्मान कर दिया हमने यहां तक कह दिया है देश का किसान विकाउ है दो दो हजार उपे की योजना के कारण किसानों के वोट थरीज लिए गए मैं मानता हूँ इस देश के किसान को ऐसे अपमानित करना नहीं चाहिए मेरा देश का किसान हमारे देश का किसान विकाओ नहीं है हमारा देश का किसान तो वो है जब अन्न पैदा करता है काली मजदूरी करके अन्न पैदा करता है वो कभी सोचता नहीं है कि मैंने मेहनत करके जो अन्य पादा किया है वो किस के पेट में जाएगा गरीब के पेट में जाएगा है कि हमीर के पेट में जाएगा वो कभी नहीं सोचता है उस किसान के लिए हम यह कह दे कि हमारे देश में मैं समझता हूँ पंदरा करोड किसान परिवारों को पर अपने अफ्मानित किया इस प्रकार की भाशा का प्रहूक करके कि दो दो हजार रुपे की स्कीम के अकारण वो बिग गए मैं हरान हूँ मिडिया को भी गालिया दी गए इसा मिडिया के अकारण चुनाव जीते जाते हैं हम कहां खड़े हैं मिडिया के कानल चुनाव जेते जाते हैं मिडिया विकाव है क्या मिडिया को खरीद लेता है क्या और खरीद करके जिरते हैं और जिन राज्यों में क्या तमिलनाडू में भी यही लागू होगा क्या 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 किरल में यही लागू होगा क्या हम उन्त बातों को करें जिस बा महत्रों का अपना एक महत्रो होता है हम कुछ भी कहते रहते हैं और ठीक है अख़वारों में हेडलाइन मिल जाएगे लेकिन भारत का लोक्तर जिसमें दुनिया में उसकी प्रतिष्ठा है हमने गर्म होना चाहिए भारत की चुनाओ प्रक्रिया विश्व में भारत की और इस अफसर को हमने खोना नहीं चाहिए जब इलेक्शन कमिशन से जुड़े हुई लोग मुझे मिले थे तब मैंने उनसे कहा था जो निवरत्मान होते थे वो जब मिलने आयद उनको कहता था मैंने कहा हमारी है कि ऐसी बड़ी अमानत है ये तुना प्रतिया और व्यवस्ता है वीश्व के सामने जानी चाहिए आप कलपना कर सकते हैं कितनी विशावता और व्यपकता दस लाग पॉलिंग स्टेशन चालिस लाग से ज़्यादा इवियम मशीन साड़े छे सो राजनितिक दल आठ हजार से ज़्यादा केंडिडिट्स कितना बड़ा रूप व्यापकता हम इस बात को दुनिया के सामने रखे कितना गर्ब हो सकता है दुनिया को भी अस्यर होगा मैं समझता हूँ कि हम अपने नीजी राजनितिक कारणों से हम इस पकार से कहें इस चुनाओं में एक बहुत बड़ी बाप नजर आई है हमारी बेहन बेटियों ने जो कमाल की है हमारे देश में चुनाओं पहले से होते हैं महिलाओं को मद्दान पहले से मिला हुआ है लेकिन हमने देखा हैं हमेशा पुरूष और श्त्री के मद्दान में करीब करें 9-10 % का मार्जिन रहता था पुरूष का मद्दान करीब करें 9 परिशन ज्याधा रहता है पहली बार ये करीब करीब zero हो गया ये अपने आप में भारत के लोग कंत्र के एक उजबल निशानी है हम उसमें से उन चीजों को देखे और इस बार खुशी है कि करीब 78 साउसद महिला हमारी बहने चून करके आई है इस चुनाओ में भारतिय जनता पार्टी और NDA के लोग जीत करके है इतना नहीं है इस चुनाओ के एक विशेस्ता है नौर्थ हो साउथ हो इस्ट हो वेस्ट हो सभी कोने में बहुमत के साथ BJP और NDA जीत करके है ऐसा नहीं कि एक कोने में है सब दूर उसको हमें स्विक्रूति मिली है जो लोग हार गए हैं जिनके सपने चूर चूर हो चुके हैं जिनके हंकार को छोट पहुंची हैं वो देश के मद्दाताओं का अभिवादन नहीं करक्वाते होंगे लेकिन मैं सर जुकाकर के भारत के कोटी कोटी मद्दाताओं का अभिवादन करताओं अभिनंदन करताओं का धन्यवात करताओं और भारत के लोग तंतिक प्रक्रिया को निभाने वाली उस विवस्ता सुष के साथ जुड़े हुई है छोटे मोटे सब अफसर सिकूरिटी के लोग इलेक्शन कमिशन यह सब अभिनंदन के अधिकारी है मैं उनका अभिनंदन करताओं